दोस्तों, आज की वीडियो में हम keki n daruwala जी की कविता the unrest of desire की समरी को देखेंगे। दोस्तों, इस कविता में जो कवि हैं keki n daruwala जी, उन्होंने विभिन्न तरीकों से यह समझाने का प्रयास किया है कि लोगों की बहुत सी इच्छाएं और ड्रीम होते हैं, तो उनकी कुछ इच्छाएं तो पूरी हो जाती हैं और जब कुछ इच्छाएं जो पूरी नहीं हो पाती तो उनसे वह बहुत दुखी और बेचैन हो जाते हैं। तो उनके अंदर जो बेचैनी है या व्याकुलता और मन में जो अशांति आ गई है उसको वह लोगों से छिपाने की कोशिश करते हैं। तो जब वह अपने मन में दबी हुई अधूरी जो इच्छाएं हैं उनको वह छिपाने का प्रयास करते हैं तो वह ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि जो उनकी आँखें हैं और जो हाव भाव है वो सारी चीज़ें बयां कर देती हैं या लोगों के सामने ले आती हैं, क्योंकि हमें उनकी आँखों से यह सब कुछ पता चल जाता है कि वो व्यक्ति मन से बहुत बेचैन है या उसके मन में क्या चीज़ें चल रही हैं। तो दोस्तों, जो कवि हैं वो यही कहना चाहते हैं कि जिस तरह से जलने के जो निशान होते हैं वो स्किन पर से हटाए नहीं जा सकते, उसी तरह से इंसान की जो दबी हुई डिज़ायर है उसको छुपाया या मिटाया नहीं जा सकता। और आगे वो कहते हैं कि जो हमारी आँखें हैं वो जीभ तो नहीं है, लेकिन फिर भी वह सब कुछ बयां कर देती हैं, सब कुछ कह देती हैं जो जीभ से नहीं कहा गया है। तो दोस्तों, कवि बस यही कहना चाहते हैं कि जो हमारे मन में दबी हुई हमारी जो इच्छाएं हैं उनको छुपाया या फिर दबाया नहीं जा, जा सकता, और ना ही यह पॉसिबल है और ना ही यह गलत है। तो दोस्तों, यह the unrest of desire कविता की हिंदी सारांश है और बहुत जल्द हम इस कविता को भी आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।